ठंडी की गरम गरम आलू पालक की भुजिया जो कि बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। देखिए Annu Desi Tadka में आपका स्वागत है। यहाँ हमने ली है 250 ग्राम फ्रेश पालक, जिसको मैंने पहले ही धो के काट लिया था। ये बहुत एकदम ताज़ी फ्रेश पालक है और यहाँ पे हम इसको एक बाउल में डाल देंगे। तो यहाँ मैंने बाउल रख लिया है, तो उसमें मैं सारी पालक को इसके अंदर डाल दूँगी। और यहाँ मैंने दो Medium Size के आलू लिए थे, जिसको मैंने ऐसे ही कटिंग कर लिया था, तो मैं इसको भी इसमें डाल दूँगी। आलू पालक की भजिया बहुत ही क्रिस्पी बनती है। तो यहाँ मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कूट लिया है। तो चार से पाँच कलियाँ लहसुन की है, छोटा अदरक का है टुकड़ा और दो हरी मिर्च है। तो उसको मैंने मामदस्ते में कूट लिया था। इस तरीके से ही डालिएगा तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है भजिया में। तो यहाँ पे मैंने ये आधा चम्मच धनिया लिया है, साबुत धनिया जिसको खड़ा धनिया भी कहते हैं। तो उसको मैंने तवा पे ऐसे हल्का लाल कर लिया था और हाथ से क्रश कर लिया था। तो ये आधा चम्मच जीरा लिया है और वन फोर टेबल स्पून अजवाइन लिया है, जिसको मैं उंगलियों से क्रश करके डाल दूँगी। ये देखिए आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, आप तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच जीरा पाउडर है और ये धनिया पाउडर है एक चम्मच, इसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने इसी के साथ हींग लिया है वन फोर टेबल स्पून, जो कि खाने के लिए, खाने में बहुत अच्छा होता है, इसका फ्लेवर भी और डाइजेशन के लिए तो बहुत ही अच्छी होती है। ये बेकिंग सोडा लिया है, इसको मैं एक, एक चुटकी से थोड़ा सा ज़्यादा ही डालूँगी, जो कि पकोड़े में बहुत ही क्रिस्पी लाएगा। तो इन सबको हम मिला लेते हैं। पालक पहले से ही गीली है तो इसी में आलू पालक में जितना भी मसाला है वो बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। तो इसको देखिए हमने यहाँ मिला लिया है। ये बेसन लिया है, मैंने मोटा बेसन लिया है, तो ये पकोड़े के लिए बहुत अच्छा होता है। तो मैंने आधा ही बेसन डाला है। पहले मैं इसको सबको मिला लेती हूँ, चम्मच से मिला के देख लेती हूँ। अगर बेसन की ज़रूरत पड़ेगी तो हम आगे और बेसन डालेंगे। तो ये देखिए हाथ से मिलाने पे इसमें बेसन की कमी लग रही है, तो जो बचा बेसन है उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो सारा ही बेसन देखिए ये सौ ग्राम लगभग बेसन लगा है पकोड़े बनाने के लिए। तो मैंने मोटा बेसन लिया है, सौ ग्राम बेसन है। अब इसमें देखिए थोड़ा सा ही पानी लूँगी, बहुत थोड़ा लेना है, एक दो चम्मच के बराबर। तो देखिए बेसन में ये हमने बना लिया है। अब इसमें हम धनिया पत्ती डालेंगे, जो कि धनिया पत्ती फ्लेवर में बहुत टेस्टी होती है।
तो देखिए यहाँ मैंने पहले ही तेल गरम करने के लिए रख दिया था गैस पे, तेल गरम हो चुका है। अब एक छोटा सा हम डो उठाएंगे भजिए का, तो इसका टेम्परेचर हम देखेंगे। हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है जिससे कि पकोड़े हमारे अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं और बाहर से भी क्रिस्पी हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पे ही हमको इसको फ्राई करना है। तो सारे पकोड़े मैं इसी फ्लेम पे फ्राई करूँगी और उसके बाद मैं इसको हाफ़ फ्राई करूँगी। मुझे हाफ़ फ्राई करने के बाद इसको निकाल लेना है, फिर लास्ट में मैं इसको डीप फ्राई करूँगी। तो पकोड़े वाले इसी तरीके से करते हैं, पहले हाफ़ फ्राई करके निकाल के रख लेते हैं, जब किसी को खाना होता है तो डीप फ्राई करके देते हैं। तो देखिए मैंने सारे पकोड़े फ्राई करने के लिए डाल दिए हैं, मीडियम फ्लेम पे डाले हैं। तो आप भी मीडियम फ्लेम पे ही पकोड़ों को बनाइएगा जिससे कि पकोड़े अंदर से भी फ्राई हो जाए और ऊपर से भी फ्राई हो जाए। तो देखिए ऐसे चलाते हुए हमें फ्राई कर लेना है। तो ये फ्राई हुए हैं, अभी हाफ फ्राई पकोड़े हुए हैं। इसको मैं निकाल लूँगी। सारे ही पकोड़े को इस समय पे अब मैं निकाल लूँगी और इसी के साथ मैं इन पकोड़ों को दो मिनट रेस्ट पे रखूँगी जिससे कि पकोड़े ठंडे हो जाएंगे। फिर पकोड़ों को मैं हथेली से दबा के, देखिए इस तरीके से हथेली से दबा के, जो कि अंदर का जो कच्चापन है वो दबाने से ऊपर हो जाता है, जो कि डीप फ्राई में जो थोड़ा सा कच्चा भी रहेगा पकोड़ा तो वो फ्राई हो जाएगा। देखिए मैं दोबारा से इसको अब डीप फ्राई फाइनली कर लेती हूँ, जिससे कि पकोड़े बहुत क्रिस्पी बनेंगे और बहुत ही खाने में टेस्टी लगेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके बबल्स कैसे उठ रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं अंदर से कच्चे हैं, इसीलिए इसके बबल्स इतने अच्छे से उठ रहे हैं। तो इसको भी हम एक से दो मिनट फ्राई कर लेंगे। तो देखिए मैं आपको एक पकोड़ा उठा के दिखा देती हूँ ये कितना क्रिस्पी हो गया है। तो पकोड़े क्रिस्पी हो चुके हैं, फ्राई बढ़िया से हो चुके हैं। गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूँगी। अब मैं इसकी लगाऊंगी प्लेटिंग। तो यहाँ देखिए मैंने पकौड़ों की प्लेट लगा ली है। इसको पकोड़ा बोलिए या पालक का भजिया बोलिए। तो यहाँ देखिए लास्ट में मैं इसमें चाट मसाला डालूंगी, क्योंकि चाट मसाले से पकोड़े खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ देखिए हमारी भजिया, आलू पालक की भजिया तैयार हो गई है, मिनटों में झटपट बनने वाली, जो कि ठंडी का मौसम है, सब लोगों को बहुत टेस्टी लगते हैं पालक की भजिया, आलू की भजिया। तो आप भी मेरी रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Thank you so much.